बुंदेलखंड अपलैंड्स के बारे में जानते हैं। सो हरे कृष्णा एवरीवन, हम देख रहे हैं अभी क्या बुंदेलखंड अपलैंड। बुंदेलखंड क्या है? सो बुंदेलखंड ये है कि यमुना रिवर, अब ये भी प्लेट्यू है ना, third plateau, Yamuna river to the north, Madhya Bharat प्ले-, अ, पठार टू द वेस्ट। ध्यान से देखना है ना, हमने यहाँ पे एक मान लो कि ये बना दिया, क्या बना दिया, ये मान लो कि बुंदेलखंड का प्लेट्यू है, ठीक है। तो इसके उत्तर से कौन सा जा रहा है, नॉर्थ से, नॉर्थ से क्या जा रहा है, यमुना रिवर जा रही है नॉर्थ से। Madhya Bharat plateau to the west. अब हमने नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ बना करके दिखाया था कि ये है नॉर्थ, ये है ईस्ट, ये है साउथ, ये है वेस्ट। कहीं भी अगर यहाँ पे बनाना है तो यहाँ पे ऐसे सेंटर में ड्रॉ कर दो, ये प्लेट्यू है, इसके बीच में ड्रॉ कर देते हैं। ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये साउथ है, ये वेस्ट है। नॉर्थ से क्या जा रही है, यमुना रिवर, ठीक है, नॉर्थ से यमुना रिवर। वेस्ट में क्या है, तो मध्य भारत का पठार है वेस्ट में। Vindhyan escarpment to the east, Vindhya का स्कार्पलैंड है यहाँ पे, कि-, किधर, ईस्ट में, and, and the south east में, अ, साउथ ईस्ट में भी है ना, यहाँ तक है, ईस्ट से साउथ ईस्ट में। And the Malwa plateau to the south. अब ये बुंदेलखंड के दक्षिण में क्या है, तो मालवा प्लेट्यू। सिंपल सी बात है, एलिवेशन इधर की ओर है तो मालवा प्लेट्यू इधर होगा, तभी पानी इधर की ओर आएगा, बुंदेलखंड में आएगा, है ना, और बुंदेलखंड से यमुना में चला जाएगा। और ये क्या है, मध्य भारत का पठार। तो कुछ कुछ देखो, चंबल का ओरिजिन देखो, ऐसे ऐसे आती है, ऐसे आके ऐसे घूम जाती है, स्विंग, है ना। अब इसको इरेज करते हैं और इसके बारे में और कुछ जानते हैं कि आगे क्या बताना चाहता है। It is the old, old मतलब पुराना, पुराना, डाइसेक्टेड, डाइसेक्टेड मतलब डिवाइड किया हुआ, dissected by divided, decide, dissected मतलब divided by numbers of deep valleys. Dissect समझ में आता है, मैथमेटिक्स देखे हो, उसमें क्या करते हैं कि डाइसेक्ट कर देते हैं किसी भी चीज़ को, काट देते हैं ना, तो वो dissected by numbers of regional valleys, है ना। अब upland of, uh, dissected by uplands of Bundelkhand, ठीक है। अब नीस कंप्राइजिंग ऑफ ग्रेनाइट एंड नीस। अब इसमें जो बुंदेलखंड वाले में रॉक मिलेगा, ये बुंदेलखंड का प्लेट्यू है, और इसमें जो रॉक मिलेगा वो मिलेगा ग्रेनाइट और नीस टाइप का। अच्छा, एक बार ये सब का लोकेशन दिखा दूँ क्या, मुझे समय चाहिए, इन सब का मैं लोकेशन दिखा दूँगा।
ये रहा, ये रहा location, this is the Bundelkhand plateau, दिख रहा है, ये बुंदेलखंड है, ये मालवा प्लेट्यू है, ये सेंट्रल, अ, इंडिया का प्लेट्यू है, है ना, ठीक है। और ये है बघेलखंड प्लेट्यू, बुंदेलखंड के बगल में है बघेलखंड। ये छोटा नागपुर प्लेट्यू, सबके, सबको देखेंगे कि करके। ये है, अ, ये है दंड, दंडकारण्य प्लेट्यू, ये छत्तीसगढ़ का रीजन वाला दंडकारण्य है। ये है महाराष्ट्र का प्लेट्यू, ये है कर्नाटक का प्लेट्यू। महाराष्ट्र का प्लेट्यू को बोलते हैं दक्कन का प्लेट्यू, है ना, दक्कन का प्लेट्यू क्या बोलते हैं, डक। अब ये मोस्टली यहाँ पे इसलिए दिखा हुआ है क्योंकि ये सभी रोड हो गया है। अब बोले मास्टर आप यहाँ तक बना के दिखा रहे हैं, इसमें तो है ही नहीं। हाँ, तो इरोड भी होता है प्लेट्यू। इरोड, इरोड मतलब कह रहे हैं कि कट गया है, कटा हुआ है पठार से। जो पठार बना है ना ये दक्कन वाला, यहाँ से कटाव होकर के, के मिट्टी बाहर चली गई है। बोले प्लेट्यू का हिंदी नहीं पता है कि पठार बोलते हैं। एक काम करो, पढ़ना वढ़ना छोड़ दो, है ना, बहाने ना बनाओ, हिंदी इंग्लिश सब एक ही बात है, ठीक है। जब हमें हिंदी पता हो सके तो तुम्हें इंग्लिश भी मालूम हो सके। तेलंगाना प्लेट्यू, ठीक है, तो ये तेलंगाना का पठार है। अब हमने दिखा दिया कि बुंदेलखंड कहाँ है, मालवा कहाँ है, बघेलखंड कहाँ है, छोटा नागपुर क्या है, ठीक है, सेंट्रल हाईलैंड कहाँ है, ठीक है। अब वापस चलते हैं। ये यहाँ से ये विंध्या का रेंज है, विंध्या का रेंज पतला नहीं है, ये सतपुरा का रेंज है, यहाँ अरावली का रेंज है, ठीक है। नाउ वापस चलते हैं, this is the Baghel, uh, Bundelkhand, Bundelkhand आजा, हाँ ठीक है, हो गया भाई। सो ये बना हुआ ग्रेनाइट और निस से। एक एक करके ये सब बता देंगे कि ग्रेनाइट कहाँ पे है, निस कहाँ पे है बुंदेलखंड में। तो इसके अगर एक पेज एक पेज इधर चला जाए ना तो शायद आ ही जाता है, आ जाओ। तो ये, अ, जो बात कर रहा है बुंदेलखंड का, तो ये वाला जो रीजन है ग्रेनाइट और निस से बना हुआ है। यहाँ पे भी, यहाँ पे भी पूरा वाला रीजन है ना, ग्रेनाइट और निस से बना हुआ है। तो इसमें सैंडस्टोन वगैरह भी आराम से मिल जाएगा, क्योंकि सैंडस्टोन कैसे बनेगा, तो वो टूटेंगी माउंटेन्स तो उससे बनेगा। ये क्या आ गया, ये क्या आ गया, पहले बघे बुंदेलखंड आ जाओ फिर मालवा आना है ना। तो ये ग्रेनाइट और निस से बना हुआ है। Spread over the five district of Uttar Pradesh. अब उत्तर प्रदेश के पाँच जिलों में ये फैला हुआ है। बुंदेलखंड जो है, ये बुंदेली लोग हैं, ये उत्तर प्रदेश के पाँच जिलों में फैले हुए हैं और मध्य प्रदेश के चार जिलों में फैले हुए हैं, ठीक है। तो ऊपर है इसलिए बड़ा है, नीचे है इसलिए छोटा है, चार जिलों में फैला हुआ है। एवरेज एलिवेशन 300 से 600 मीटर है। अब सिंपल सी बात है कि इसका 300 मीटर एलिवेशन है, तो इसके पहले वाले का एलिवेशन कम ही होगा, 200 मीटर होगा या 300 से कम ही होगा जो भी, ठीक है। Above the sea level, this area slope down from the Vindhyan scarp toward the Yamuna river. अब स्लोप की बात कर रहा है तो देखो ये एक लाइन बनाती है, यहाँ पे, यहाँ से ओशियन शुरू होता है, ये ओशियन वाला पार्ट है, इधर भी ओशियन वाला पार्ट है मान लो, और यहाँ से ऐसे ऐसे एक भूमि शुरू हुआ है, ऐसे ऐसे जाकर गिर रहा है। तो क्या जितना इधर हाइट है उतना ही इधर हाइट है क्या? नहीं है। तो अगर मान लो कि यहाँ पे अगर बारिश करवाते हैं तो कहाँ जाएगा, इधर चढ़ जाएगा क्या या इधर जाएगा? सिंपल सी बात है कि इधर जाएगा। तो इसको यहाँ पे मान लिया जा, जा रहा, जा रहा है क्योंकि यहाँ से नदी जाती है जिसका नाम है नर्मदा, और यह है सतपुरा और यह है विंध्या, और यहाँ से नॉर्थ की तरफ ढलान है, नॉर्थ की तरफ। अभी तो बोल रहे थे कि ईस्ट है, ये मैं साउथ बना रहा हूँ, ये नॉर्थ बना रहा हूँ, ठीक है ना, तो इसलिए नॉर्थ की तरफ ढलान बना रहा हूँ। आया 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 कि नहीं आया? नहीं आया। The area is mark by the chain of hillocks. अब इस, इस एरिए को जो बुंदेलखंड वाला एरिया है इसको हिलॉक्स के नाम से जाना जाता है, मतलब छोटे छोटे हिल्स ऐसे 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 टुनमुन है ना, बड़े वाले नहीं। मेड अप ऑफ ग्रेनाइट, बना कहाँ से है? तो ग्रेनाइट से, सैंडस्टोन से, ठीक है, ग्रेनाइट से, सैंडस्टोन से। देखो यहाँ पे लिखा हुआ था ग्रेनाइट से। अब सैंडस्टोन से क्यों बना हुआ है? क्योंकि सैंडस्टोन पीछे वाले में मिला है। अब जो मिट्टी कट के कट के जाएगी वहाँ से माउंटेन से, तो वो सैंडस्टोन के फॉर्म में ही जाएगी। The erosional work of the river flowing here. अच्छा ये मत मान लेना कि सैंडस्टोन मिट्टी कट के जा रही है, वो मैंने बस ऐसे ही बता दिया है ना, उसका फार्मूला अलग बताऊंगा, ग्रेनाइट का अलग बताऊंगा, है ना। द रिवर बस याद रखने के लिए है ये। The river flowing here have converted into undulating, the erosional work of the river flowing here have converted into undulating wave like surface, ठीक है, and area and render it into unfit for the cultivation. अब यहाँ पे जो लोकेशन है ना, इसको मतलब इतना इरोजनल वर्क हुआ है नदी के द्वारा कि नदी ऐसे हो गया है। मान लो ये, ये देखो, ये प्लेन था, यहाँ गड्ढा बन गया, यहाँ ऊंचा बन गया, यहाँ गड्ढा बन गया, यहाँ ऐसा है ना कि इसमें खेती कर ही नहीं सकते। जैसे bihar वाले एरिया में क्या है कि प्लेन है, लंबा जगह है, तो उसमें एग्रीकल्चर वगैरह कर पाते हैं, यहाँ पे कर ही नहीं सकते। और इतना इरोजन होता है कि पूरा फसल ही चल जाएगा अगले साल, है ना। तो पहले यहाँ पे मैंने धान लगाया था, हाँ तो लगाया ही था, काट नहीं पाओगे, है ना, उतने से ज़्यादा काट नहीं पाओगे। सो इसमें कल्टीवेशन नहीं हो सकता है बुंदेलखंड अपलैंड में। अब कोई बोले आकर के कि जानते हो क्या बुंदेलखंड में मैंने 500 बीघा ज़मीन लिया, हाँ तो फिर मैं उसमें धान लगाता हूँ, किसको पागल बना रहा है, वहाँ पे एग्रीकल्चर लगेगा क्या, पागल आदमी। The region is characterise by senile. अब सेनाइल मतलब कह सकते हैं कि ओल्ड एज टोपोग्राफी है। तो अब सेनाइल क्या है ये किसी दिन बताऊंगा, don't worry. Streams like Betwa, ये नदी है बेतवा, दाशन, केन, ये सब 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 एक एक करके बताऊंगा कि ये कैसे कहाँ बहते हैं ना। पर याद रखो कि नदी है चंबल सिंध बेतवा केन करके एक डायलॉग बोलते हैं लोग कुछ। ये केन नदी है, ये दाशन नदी है। अब दासन भी यहीं पे है।
केन से पहले बात जाती है ये दशन, हाँ केन से पहले ही जाती है शायद, देखना पड़ेगा मुझे, पर केन, चंबल सिंध बेतवा केन दसन, नहीं केन के बाद जाती है दशन और फिर उसके बाद जाती है सोन, और ये सब गंगा की ट्रिब्यूटरी है। कुछ चंबल सिंध बेतवा केन तक तो यमुना की ट्रिब्यूटरी है, सोन जो है वो डायरेक्ट गंगा की ट्रिब्यूटरी है। सो ये है बुंदेलखंड अपलैंड, और बुंदेलखंड अपलैंड के बाद हम आगे वाले प्लेट्यू पे जाएंगे और वो मालवा प्लेट्यू है, और इसको देखेंगे हम अगले VIDEO में। सो हरे।